विधानसभा सीट पर congress प्रत्याशी जयेंद्र रमोला को जीत दिलाने के लिए नेता प्रतिपक्ष rishikesh पहुंचे। इस दौरान उन्होंने आईडीपीएल की गीतानगर में आयोजित एक जनसभा को संबोधित किया। कहा कि भारतीय जनता पार्टी ने अपने जीत के लिए जो लक्ष्य निर्धारित किया है, उस लक्ष्य को congress भेदने जा रही है। पूरे uttarakhand में परिवर्तन की बयार चल रही है। नेता प्रतिपक्ष ने भाजपा पर आरोप लगाते हुए कहा कि यदि भारतीय जनता पार्टी ने विकास को राज्य में गति दी होती तो उन्हें तीन मुख्यमंत्री बदलने की जरूरत नहीं पड़ती। देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने खुद सत्ता संभालने के बाद मुख्यमंत्री धामी को nightwatchman की संज्ञा दी है। इस पर उन्होंने चुटकी लेते हुए कहा कि nightwatchman सबसे कमजोर व्यक्ति होता है। उन्होंने आरोप लगाया कि कहने के बावजूद भी भाजपा लोकायुक्त लेकर नहीं आई। भाजपा सरकार को शराब खनन और भू माफिया संचालित कर रहे हैं। हरिद्वार कुंभ मेले में हुए बड़े घोटाले से समझा जा सकता है कि सरकार भ्रष्टाचार के दलदल में किस तरह से फंसी हुई है। उन्होंने दावा किया कि congress के शासनकाल में सुशासन और ईमानदार सरकार uttarakhand वासियों को मिलेगी, क्योंकि भाजपा ने जीरो टॉलरेंस की सरकार का जो नारा दिया था उस पर तो खरी नहीं उतरी। उन्होंने congress के पक्ष में लोगों से ज्यादा से ज्यादा मतदान करने की अपील की।
भारतीय जनता पार्टी ने राज्य के अंदर यदि विकास को गति दी होती तो उन्हें तीन तीन मुख्यमंत्री नहीं बदलने पड़ते। और इन्हीं राजनाथ सिंह जी ने जब धामी जी मुख्यमंत्री बने थे तो कहा था कि ये nightwatchman है। और नाइट वॉच वॉचमैन में जो है, जब क्रिकेट जगत की हम बात करते हैं, किसको भेजा जाता है जो सबसे कमज़ोर खिलाड़ी होता है। एक मुख्यमंत्री चार साल चले, दूसरे ने आपके सामने छः महीने में ही कमाल दिखा दिया। अब nightwatchman क्या बल्लेबाजी करेगा। निश्चित रूप से congress जो है rishikesh अंदर चुनाव जीतने जा रही है। भारतीय जनता पार्टी ने जो लक्ष्य निर्धारित किया है उस लक्ष्य पर congress होगी।
अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करिए, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें। uttarakhand की तमाम छोटी बड़ी खबरों को जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ।